Barbary lion versus sabertooth tiger. मेरे प्यारे दोस्तों, धरती पर समय काल के अनुसार अनेकों जानवरों का दबदबा रहा है, जिसमें से एक है sabertooth tiger, जो अपने वक्त के बेहतरीन आदमखोर शिकारी में से एक है। तो वही दूसरी तरफ है जंगल का वो राजा, जिसके सामने बड़े से बड़े जीव को भी घुटने टेकने पड़ते हैं। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Barbary lion की, यानी कि बब्बर शेर की। तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या होगा अगर दुनिया से विलुप्त ये दोनों शिकारी एक दूसरे के सामने मौजूद हो? चलिए इसका जवाब जानते हैं हमारे इस रोमांचक वीडियो में। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात कर रहे हैं Barbary lion की, तो ये एटलस और नुबेर lion के नाम से भी जाने जाते हैं, जो 60 साल पहले यानी कि 20वीं सेंचुरी में विलुप्त हो चुके हैं। ये ज्यादातर नॉर्थ अफ्रीका, इजिप्ट और मोनाको में पाए जाते थे। दुनिया का आखिरी बब्बर शेर 1922 में मोनाको में एटलस माउंटेन में गोली लगने की वजह से मृत पाया गया। मेरे प्यारे दोस्तों, वैसे तो आज भी आपको दुनिया के कई हिस्सों में बब्बर शेर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन ये पहले के मुकाबले कम साइज के होते हैं, जो असल में इसकी हाइब्रिड नस्ल है। किसी राजा के मुकुट की तरह शोभा देते इनके घने बाल इन्हें देखने में काफी आकर्षक बनाते थे। तो बात अगर इनकी हाइट की करें तो ये 1.5 मीटर तक हुआ करते थे और वजन में 290 किलोग्राम के आसपास तक हुआ करते थे। इनके बारे में अद्भुत बात ये थी कि ये अक्सर जंगली भैंसे और कभी कभार हाथियों का शिकार किया करते थे, जो नापने पर आंखों को चौंका देने वाली 1000 से भी ज्यादा PSI bite force से होता था। अधिक मसल पावर होने की वजह से यह काफी दमदार होते थे और अपने से आकार में दुगने या फिर तिगने जानवरों को भी बड़े आराम से मारने का हौसला रखते थे। अपनी भूख मिटाने के लिए ये ज्यादातर जंगली सांड और सुअर का शिकार करते थे। शिकार करते वक्त इनकी सबसे बड़ी खूबी अपने शिकार को पीछे की तरफ से उस पर बिजली की तेजी से लंबी छलांग लगाकर उसको अपने धारदार दांतों से उसे दबोचना ही थी। हालांकि मेरे प्यारे दोस्तों, मानवीय गतिविधियों की वजह से ये अद्भुत और सुंदर जीव आज विलुप्त हो चुके हैं। वही अगर sabertooth tiger की बात करें तो ये आज से 10,000 साल पहले ही विलुप्त हो चुके हैं। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, जिस समय ये धरती पर मौजूद थे उस समय इनके आगे सारे शिकारी जानवर फीके पड़ जाते थे। यही कारण है कि इनको प्लेस्टोसीन काल का सबसे माहिर शिकारी कहा जाता है।
इसके सबसे खतरनाक शिकारी होने में सबसे बड़ी भूमिका इसके लंबे और नुकीले केनाइन दांतों की थी, जो कि लगभग 1 फीट तक लंबे होते थे, जो किसी भी शिकार के कलेजे को एक ही वार में निकालने के लिए काफी थे। अपने मजबूत दांतों और मस्कुलर बॉडी की वजह से इसे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता था कि सामने कौन सा जीव खड़ा है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये tiger हर तरह के खतरनाक से खतरनाक जीव को उसकी नानी याद दिलाने में पूरी तरह सक्षम था। इसके हमले से बच पाना उस काल के किसी भी जीव के लिए जिंदगी से जंग जीतने के बराबर था। मेरे प्यारे दोस्तों, शायद आपको यह बात ना पता हो, लेकिन sabertooth tiger को स्मिलोडॉन के नाम से भी जाना जाता है, जो कुल 3 प्रजातियों में पाए जाते थे। इनमें से सबसे ताकतवर और खूंखार स्मिलोडॉन पॉपुलेटर था, जो अनुमान 300 से 400 किलोग्राम से भी अधिक था। बात अगर इनके लंबाई की करें तो वो 2 से 4 मीटर थी और ऊंचाई में करीब 70 से 120 सेंटीमीटर तक हुआ करते थे। ये अपनी शिकार की तरफ 65 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़कर उसे दबोच लिया करते थे। इनके शिकार करने का तरीका भी काफी दरिंदगी से भरा था। ये पहले अपने लंबे दांत शिकार के शरीर में गड़ा देते और फिर उसका खात्मा कर देते, मगर यही दांत इनकी कमजोरी भी बने हुए थे, जो एक बार टूटने पर दोबारा कभी भी नहीं आते थे और फिर उन्हें कई मायनों में लाचार बना देते। इसी कारण ये शिकार के उन्हीं हिस्सों में वार करते थे जो काफी मुलायम और नाजुक हुआ करते थे। और ये अपने शिकार पर 360 PSI bite force जितनी कम प्रेशर से हमला करते। खैर, समय के साथ आए बदलाव और प्राकृतिक घटनाओं ने sabertooth tiger को धरती से पूरी तरह विलुप्त कर दिया। मेरे प्यारे दोस्तों, ये तो हो गई Barbary lion और sabertooth tiger के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। लेकिन यदि बात अगर इनके बीच किसी विनर की करें तो ये काफी मुश्किल है। लेकिन फिर भी एक अनुमान के मुताबिक sabertooth tiger जिस वक्त धरती पर मौजूद था तब इसके सामने आज के जीवों के मुकाबले काफी खूंखार और आदमखोर जीव हुआ करते थे। उन जानवरों का भी शिकार वो आसानी से किया करता था। वही अगर Barbary lion की बात करें तो भले ही वह अपनी वक्त का सबसे बेहतरीन शिकारी हो, लेकिन हंटिंग स्किल के मामले में sabertooth tiger इससे काफी एक्सपीरियंस्ड था, जहां ये हाथी से भी दुगने आकार के जानवरों का शिकार करने के आदी थे। वही Barbary lion नॉर्मल हाथी का शिकार बहुत कम ही करता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस महीने में हमारी नजर में sabertooth tiger इस नामुमकिन से होने वाली फाइट का विनर होगा। खैर, इस वीडियो से अगर आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ शेयर करना। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस दोस्तों के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को ऑन कर लो, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आप मिस ना करो। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।